नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मदरसा शिक्षा में शामिल हो Computer science, पढ़ाई में Raj Bhavan करेगा मदद। अभ्यर्थियों को D.El.Ed certificate upload करने की आज अंतिम तिथि। पुलिस की गिरफ्त में आया मंत्री पशुपति पारस को धमकी देने वाला युवक। अब तक एक दशमलव नौ पाँच लाख शिक्षकों की ही अपडेट हुई प्रोफाइल। रोहित शर्मा ने पाकिस्तान के खिलाफ क्रिस गेल का रिकॉर्ड किया चकनाचूर। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। मदरसा शिक्षा में शामिल हो Computer science, पढ़ाई में Raj Bhavan करेगा मदद। Bihar राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा राजधानी पटना के खुदा बख्श लाइब्रेरी के सभागार में आयोजित दो दिवसीय सेमिनार के उद्घाटन में वैज्ञानिक दृष्टिकोण की बातें करते हुए कहा गया कि मदरसों में IT, computer विज्ञान जैसे विषयों की पढ़ाई होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि मदरसा शिक्षा के विकास में Raj Bhavan की ओर से भी सहयोग किया जाएगा। कुछ लोग ऐसे हैं जो मदरसा को लेकर गलत बयानी करते हैं। ऐसे में हम लोगों की जिम्मेदारी है कि मदरसों में छात्रों को उत्कृष्ट और आधुनिक शिक्षा देकर ऐसा उदाहरण पेश करें कि जो बोलते हैं उनकी बोलती बंद हो जाए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि खुदा बख्श लाइब्रेरी के सभागार में आयोजित सेमिनार का विषय मदरसा शिक्षा व्यवस्था, दायित्व या संपत्ति निर्धारित किया गया था। Bihar में 24 घंटे में Dengue के एक नए मामले। Bihar में Dengue के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। बता दें कि बीते दिन राज्य में Dengue के एक नए मामले सामने आए हैं, जिनमें Bihar की राजधानी पटना में अकेले 36 मामले हैं। बता दें कि अब राज्य में कुल Dengue मरीजों की संख्या 675 हो गई है। वहीं अगर पटना की बात करें तो पटना में कुल मरीजों की संख्या दो है। मालूम हो कि Dengue के मामलों में राज्य में भागलपुर दूसरे नंबर पर है, जहाँ बीते दिन कुल 19 नए मामले सामने आए, जिसके बाद अब भागलपुर में Dengue की कुल संख्या एक सौ इकसठ हो गई है। बता दें कि राज्य में बढ़ते Dengue के मामलों को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग के द्वारा कई गाइडलाइन भी जारी किए गए हैं, जिसमें स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों के भी गाइडलाइन शामिल हैं, जिसके तहत स्कूलों में बच्चों को फुल पैंट और शर्ट पहनकर जाने का आदेश दिया गया है। इसके अलावा स्कूलों के आसपास नालों की सफाई करने की और स्कूलों के आसपास फॉगिंग और दवा का छिड़काव करने का भी आदेश दिया गया है। अभ्यर्थियों को D.El.Ed certificate upload करने की आज अंतिम तिथि। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने शिक्षक पद के लिए अब तक अपना D.El.Ed certificate upload नहीं किया है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि ऐसा करने का आज आपके पास अंतिम मौका है। दरअसल Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा प्राथमिक शिक्षक पद पर आवेदन करने वाले बीएड पास अभ्यर्थियों को D.El.Ed certificate को अपलोड करने का मौका 11 सितंबर तक दिया गया था। ऐसे में आज certificate upload करने की अंतिम तारीख है, इसलिए बीपीएससी द्वारा जारी नोटिस के अनुसार बीएड और D.El.Ed प्रमाण पत्र रखने वाले अभ्यर्थियों को आयोग की आधिकारिक वेबसाइट www.onlinebpsc.bihar.gov.in पर जाकर अपने डैशबोर्ड में certificate upload करना होगा। पशु चिकित्सालयों में होगा ज्यादा पशुओं का इलाज। पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के पशुपालन निदेशक के द्वारा Bihar विकास मिशन की समीक्षा बैठक के बाद आदेश जारी कर कहा गया है कि अब राज्य के पशु चिकित्सालयों में पशु चिकित्सा के लक्ष्य बढ़ चुके हैं, जिसके तहत अब प्रथम वर्गीय चिकित्सालय को एक साल में 2400 और अनुमंडलीय राजकीय चिकित्सालय को 4200 पशु का इलाज करना होगा। वहीं एम्बुलेंट्री वैन शिविर का लक्ष्य पहली बार तय किया गया है। मालूम हो कि वर्तमान में राज्य में एक पशु चिकित्सक कार्यरत हैं। ऐसे में इस आदेश के बाद अब उन्हें ज्यादा पशुओं का उपचार करना होगा। वहीं इससे पहले प्रथम वर्गीय चिकित्सालय में पंद्रह सौ और अनुमंडलीय अस्पताल में दो हजार पशुओं का उपचार करने का लक्ष्य था। प्रथम वर्गीय चिकित्सालय में एक वर्ष में 100 और अनुमंडलीय अस्पताल में 150 पशुओं का लक्ष्य तय है। इसके अलावा कृत्रिम गर्भाधान का लक्ष्य भी पहले की तरह ही 125 प्रति माह है। वहीं प्रथम वर्गीय चिकित्सालय और अनुमंडलीय अस्पताल में कृत्रिम गर्भाधान का लक्ष्य मासिक 40 लाख रखा गया है। महाबोधि मंदिर पर केंद्र सरकार ने लगाया 80 लाख का जुर्माना। केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा Bihar के बोधगया के महाबोधि मंदिर प्रबंधकारिणी समिति पर फॉरेन करेंसी रेगुलेटरी एक्ट के तहत 80 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। मालूम हो कि इसको लेकर मंत्रालय की ओर से नोटिस जारी कर दिया गया है और इसे बीटीएमसी की लापरवाही बताया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि महाबोधि मंदिर पर यह जुर्माना फॉरेन करेंसी रेगुलेटरी एक्ट का रजिस्ट्रेशन रीन्यू नहीं कराने और विदेशी मुद्रा दान का रिटर्न नहीं करने के कारण लगाया गया है। आपको बताते चले कि महाबोधि मंदिर का आय का मुख्य स्रोत विदेशी मुद्रा ही है। ऐसे में एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन रिन्यू नहीं हो सका है, जिससे विदेशी मुद्रा दान के रूप में नहीं लिया जा सकता। अब लाइसेंस के रद्द होने के बाद मंदिर में दान के रूप में विदेशी मुद्रा को लेना बंद कर दिया गया है, जिससे मंदिर के आय पर सीधा असर पड़ेगा। Bihar शिक्षक बहाली परीक्षा के रिजल्ट की आई तारीख। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा ली गई Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल हुए थे, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इस परीक्षा का रिजल्ट कब जारी किया जाएगा, इसकी घोषणा जल्द ही की जाएगी। बता दें कि Bihar लोक सेवा आयोग कक्षा 9 से 12 और प्राइमरी का रिजल्ट अलग अलग तिथियों में जारी करेगा। मालूम हो कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार माध्यमिक और उच्च माध्यमिक यानी कक्षा 9 से 12 तक के लिए परीक्षा देने वाले शिक्षक अभ्यर्थियों का रिजल्ट 18 सितंबर के बाद तक जारी किया जा सकता है। तो वहीं उसके बाद कक्षा 1 से 5 तक का रिजल्ट 22 से 25 सितंबर तक जारी किया जाएगा। Rotary Club of India Kankarbagh ने आयोजित किया रक्तदान शिविर। बीते दिन 10 सितंबर 2023 को Rotary Club of India Patna द्वारा Indian Red Cross Society Bihar के सहयोग से रक्तदान शिविर नेत्र निदान आई हॉस्पिटल कंकड़बाग में लगाया गया, जिसका विधिवत उद्घाटन पीडीजी रो डॉक्टर राकेश प्रसाद ने किया। बता दें कि इस पूरे कार्यक्रम का आयोजन रो डॉक्टर सुजीत कुमार की देखरेख में किया गया था, जिन्हें कन्वेनर बनाया गया था। मालूम हो कि इस दौरान कुल पंद्रह लोगों ने रक्तदान किया। वहीं इन सबके बीच संस्था के सचिव ने घोषणा करते हुए कहा कि बहुत जल्द ही रक्तदान शिविर बड़े स्तर पर आयोजित किया जाएगा। क्लब के सदस्य नितेश मिश्रा, अमिताभ आनंद ने भी रक्तदान किया। जिन लोगों ने रक्तदान किया उन्हें क्लब की ओर से प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया। बता दें कि इस पुनीत कार्यक्रम में सभी सदस्यों का भरपूर सहयोग रहा। पुलिस की गिरफ्त में आया मंत्री पशुपति पारस को धमकी देने वाला युवक। रालोसपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष व केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस को 22 अगस्त की देर रात को सरकारी आवास के टेलीफोन पर हाजीपुर संसदीय सीट को लेकर जान से मारने की धमकी देने वाले युवक को नई दिल्ली के पार्लियामेंट स्ट्रीट थाना के पुलिस के द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं गिरफ्तार युवक के द्वारा भी यह स्वीकार कर लिया गया है कि उसकी तरफ से फोन कर केंद्रीय मंत्री को धमकी दी गई थी। बता दें कि इस युवक के द्वारा बताया गया कि वह नशे की हालत में था और उसने गूगल के जरिए केंद्रीय मंत्री का नंबर ढूंढकर उन्हें फोन कर जान से मारने की धमकी दी और हाजीपुर सीट से चुनाव नहीं लड़ने को कहा। इसके अलावा युवक ने पशुपति पारस मुर्दाबाद और चिराग पासवान जिंदाबाद का नारा भी लगाया। लेकिन इन सब के बीच युवक के द्वारा ऐसे किसी व्यक्ति का नाम नहीं बताया गया जिसने उसे यह काम करने को बोला हो। युवक ने बताया कि यह काम उसने अपनी मर्जी से किया है। अब तक एक दशमलव नौ पाँच लाख शिक्षकों की ही अपडेट हुई प्रोफाइल। इस शिक्षा कोष पोर्टल पर अभी तक राज्य के एक लाख पंचानवे हजार शिक्षकों का ही प्रोफाइल अपलोड किया गया है, जो कि कुल शिक्षकों की संख्या के आधे से भी कम है। ऐसे में इसको लेकर शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारियों को पत्र लिखकर नाराजगी जताई गई है और यह निर्देश दिया गया है कि इस कार्य में तेजी लाई जाए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य के सरकारी स्कूलों में साढ़े चार लाख से अधिक शिक्षक कार्यरत हैं, जिनकी प्रोफाइल ई शिक्षा कोष पोर्टल पर अपलोड होनी है। मालूम हो कि इस कार्य को करने को लेकर तीन महीने पहले ही जिला शिक्षा पदाधिकारियों को प्रशिक्षण दिया गया था। बता दें कि शिक्षा विभाग की ओर से उन राज्यों को विशेष हिदायत दी गई है जो शिक्षकों के प्रोफाइल को ई शिक्षा कोष पोर्टल पर अपलोड करने में फिसड्डी हैं, जिनमें औरंगाबाद, पश्चिम चंपारण, अररिया, लखीसराय और जमुई जिला का नाम शामिल है। नीतीश की पीएम मोदी से मुलाकात के बाद केंद्र ने Bihar के लिए खोला खजाना। जी बीस सम्मेलन में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा आयोजित किए गए रात्रि भोज में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी निमंत्रण पर पहुंचे थे, जहां उन्होंने पीएम मोदी समेत अन्य नेताओं से मुलाकात की। वहीं अब सीएम नीतीश और पीएम मोदी के बीच हुई मुलाकात के बाद केंद्र सरकार की ओर से बीते दिन यानी कि रविवार को अवकाश का दिन होने के बावजूद भी Bihar के त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थानों के लिए एक हजार नौ सौ बयालीस करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। बता दें कि इसकी जानकारी राज्य सरकार को दे दी गई है। वहीं इस बात की पुष्टि पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव मिहिर कुमार सिंह के द्वारा की गई है। मालूम हो कि वित्तीय वर्ष दो हजार तेईस चौबीस में पंद्रहवें वित्त आयोग की अनुशंसा के तहत केंद्र सरकार से अनुदान के रूप में कुल तीन हजार आठ सौ चौरासी करोड़ रुपए की राज्य सरकार को प्राप्त होनी है, जिसमें से प्रथम किस्त के रूप में एक हजार नौ सौ बयालीस करोड़ रुपए राज्य सरकार को दे दिए गए हैं। ऐसे में अब बहुत जल्दी पंचायती राज विभाग के द्वारा जिला परिषद, पंचायत समिति और ग्राम पंचायतों के खाते में राशि आवंटित करने का काम किया जाएगा। 2024 चुनाव को लेकर जेडीयू ने बीजेपी को दिया चैलेंज। जी बीस शिखर सम्मेलन के रात्रि भोज में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के शामिल होने को लेकर जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार के द्वारा कहा गया कि नीतीश कुमार राष्ट्रपति के निमंत्रण पर डिनर में शामिल हुए थे। उन्होंने कहा कि 2024 में बीजेपी की विदाई तय है, वैकल्पिक राजनीति की दिशा प्रशस्त हो चुकी है। ऐसे में जदयू का भाजपा के साथ जाने का कयास गलत है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार के द्वारा कभी भी प्रोटोकॉल का उल्लंघन नहीं किया गया है। सीएम की कभी Raj Bhavan न्यायपालिका से टकराव नहीं हुई, वे संसदीय मर्यादाओं का पालन करते हैं। उन्होंने कहा कि सीएम नीतीश को इनसे डर नहीं है। राष्ट्रपति के डिनर कार्यक्रम में Bihar से कोई नेता शामिल नहीं हुआ था। उन्होंने कहा कि अगर अनुमति होती तो वो प्लेट धोने वहां पहुंचते।
जी बीस बैठक में खड़गे को न बुलाने पर Sushil Modi का बयान। Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा कांग्रेस का घेराव किया गया और साथ ही सीएम नीतीश पर भी अपनी प्रतिक्रिया दी गई। उन्होंने कहा कि जी बीस सम्मेलन के अवसर पर राष्ट्रपति के रात्रि भोज में शामिल होकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने घरेलू राजनीति को परे रखा, लेकिन उनकी सरकार के मंत्री और पार्टी प्रवक्ताओं ने भारत की बड़ी कूटनीतिक सफलता पर ओछे बयान देकर वैश्विक मुद्दों पर अपनी नासमझी और दुर्भावना ही प्रकट की। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को आमंत्रित न किए जाने पर कहा कि जब देश की सबसे बड़ी और सत्तारूढ़ पार्टी बीजेपी सहित किसी दल के अध्यक्ष को आमंत्रण नहीं था, तब कांग्रेस क्यों मुंह फुलाए बैठ रही। उन्होंने कहा कि कांग्रेस बीजेपी विरोध की सनक में भारत विरोधी हो रही है। लालू राबड़ी ने 21 लीटर दूध से देवघर के बाबा बैद्यनाथ मंदिर में की पूजा। बीते दिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव अपनी पत्नी और Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के साथ देवघर पहुंचे, जहां राजद कार्यकर्ताओं के द्वारा एयरपोर्ट पर बुके देकर उनका जमकर स्वागत किया गया। वहीं आज सुबह वह साढ़े छह बजे पत्नी राबड़ी देवी के साथ देवघर के बाबा वैद्यनाथ मंदिर पहुंचे, जहां उन्होंने पूजा अर्चना की। बता दें कि इस दौरान लालू यादव और राबड़ी देवी के द्वारा बाबा वैद्यनाथ पर इक्कीस लीटर दूध अभिषेक किया गया। वहीं पूजा के बाद लालू यादव ने माथा टेका और देश दुनिया सबके लिए प्रार्थना की। मालूम हो कि बाबा वैद्यनाथ की पूजा के बाद लालू यादव और राबड़ी देवी के द्वारा दुमका में स्थित बाबा बासुकीनाथ की भी पूजा की गई। रोहित शर्मा ने पाकिस्तान के खिलाफ क्रिस गेल का रिकॉर्ड किया चकनाचूर। भारत और पाकिस्तान के बीच खेले जा रहे एशिया कप 2023 के सुपर चार राउंड में भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा के द्वारा उनचास गेंदों में छह चौके और चार छक्के की मदद से छप्पन रन बनाते हुए अपने नाम एक बड़ा रिकॉर्ड दर्ज किया गया है। दरअसल रोहित शर्मा अब श्रीलंका में सबसे ज्यादा अंतर्राष्ट्रीय छक्के जमाने वाले मेहमान बल्लेबाज बन गए हैं। बता दें कि रोहित शर्मा ने श्रीलंका में कुल तैंतीस छक्के जड़े हैं और इसी के साथ इन्होंने यूनिवर्स बॉस के नाम से मशहूर क्रिस गेल का रिकॉर्ड चकनाचूर कर दिया है। मालूम हो कि वेस्टइंडीज के ओपनर क्रिस गेल के द्वारा श्रीलंका में कुल तीस इंटरनेशनल सिक्स जमाए गए हैं। ऐसे में अब इस उपलब्धि को हासिल करने वाले की सूची में क्रिस गेल दूसरे नंबर पर पहुंच चुके हैं। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव पाँच शून्य रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव दो शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन आठ रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य आठ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव चार चार रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव छह एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कमलेश शर्मा, नुन्नू गोलू कुमार, अनवर करीम खान, मोहम्मद फहीम, विजेंद्र सिंह, बाबूलाल मरांडी, नौशद अंसारी, रामनबी मांझी, अखिलेश्वर चौधरी, राजकिशोर महतो, राजा कुमार, रंजीत मिश्रा, मोहम्मद सकीर हुसैन, रंगीला भान प्रकाश। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, क्या आपने कभी रक्तदान किया है?
अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।